हाँ जी बच्चे, आप सभी लोगों का चल रहा क्या रहा था? Final account with adjustment. कौन सा? Final account with adjustment. कितने नंबर आइटम तक, एडजस्टमेंट आइटम तक हो चुका है? बोलो, टेन हो गया। चलो टेन हो गया। एक बार हम लोग रिवाइज कर लें, बोलिए आपके एडजस्टमेंट आइटम नंबर कितने तक हो चुका है? कितने लोगों का टेन तक कंप्लीट है वो समझ में आ चुका है, वो पहले हाथ उठा ले। आपने फिर वीडियो जाके कंप्लीट नहीं किया? सब उपलब्ध है फिर भी यानी यहाँ पे नहीं देखिए। तो आप बताइए एक बार सभी का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट आप बोलेंगे। नंबर वन, सबसे पहला एडजस्टमेंट आइटम था Closing Stock. क्या था? फटाफट थोड़ा सा हम लोग फाइव मिनट्स में पहले एक बार रिवाइज कर लें, है ना, उसके बाद हम लोग आज नया टॉपिक सीखेंगे। और आप लोगों का क्वेश्चन नंबर कहां से कहां तक पूरा हो चुका है? कहां तक? वन टू सिक्स तक। आज का जो टास्क मिलेगा वो कहां से? सेवन से। कहां से मिलेगा? सेवन से मिलेगा आज का टास्क, राइट? ओके, लेकिन हम लोग एक बार पहले क्या करें, फाइव मिनट्स में हम लोग एक बार रिवाइज कर लें फटाफट, है ना। तब आज हम लोग बहुत आपका शानदार टॉपिक्स को चर्चा करने वाले हैं Bad Debts से रिलेटेड। क्या Bad Debts से रिलेटेड है ना, क्या पे आइटम का बारे में चर्चा करेंगे। ओके, तो नंबर वन, सबसे पहले Closing Stock कितनी जगह मिलेगा? दो जगह, एक ट्रायल बैलेंस के अंदर और दूसरा ट्रायल बैलेंस के बाहर। ट्रायल बैलेंस के अंदर मिलेगा तो उसका ट्रीटमेंट कितनी जगह, कहां? और यदि आपका एडजस्टमेंट आइटम में मिलेगा तो ट्रीटमेंट कितनी जगह? नंबर वन, दूसरा कहां? ओके, दूसरा हो गया, ये तो आपका पहला हो गया। दूसरा हमारा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंडिचर, आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंडिचर कितने जगह मिलेगा? कितने जगह मिल सकता है? एक नंबर ट्रायल बैलेंस के अंदर, ट्रायल बैलेंस के, ट्रायल बैलेंस के अंदर मिलेगा तो ट्रीटमेंट कहां होगा? कहां? बैलेंस शीट के ट्रायल बैलेंस के अंदर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंडिचर रहेगा तो उसका कैसा बैलेंस होगा? डेबिट बैलेंस या क्रेडिट बैलेंस? कैसा बैलेंस? Credit balance, right. तो चूंकि वो एक लायबिलिटीज है इसलिए उसका कैसा बैलेंस होगा? क्रेडिट बैलेंस होगा। ओके, और यदि हमारा एडजस्टमेंट आइटम के रूप में रहेगा तो उसका ट्रीटमेंट कितने जगह? दो जगह, या तो ट्रेडिंग या तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में रिलेटिंग एक्सपेंडिचर में क्या करेंगे? ऐड करेंगे, और दूसरा बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में क्या करेंगे? शो करेंगे। क्या ये पॉइंट क्लियर हुआ? अगला है Prepaid एक्सपेंडिचर। क्या है? कितने जगह मिल सकता है? एक नंबर वन ट्रायल बैलेंस के अंदर और दूसरा ट्रायल बैलेंस के बाहर। ट्रायल बैलेंस के अंदर मिलेगा तो ट्रीटमेंट कहाँ होगा?
बैलेंस शीट के एसेट साइड में। यदि बाहर होगा तो ट्रीटमेंट कितने जगह? नंबर वन, ट्रेडिंग या पीएल अकाउंट के डेबिट साइड में रिलेटिंग एक्सपेंडिचर में क्या करेंगे? क्या करेंगे? और दूसरा बैलेंस शीट के एसेट साइड में शो करेंगे। क्लियर है? तीसरा आपका होगा, तो चौथा होगा Depreciation. क्या? तो Depreciation बच्चे, आपका Depreciation भी कितने जगह मिल सकता है? दो जगह, एक ट्रायल बैलेंस के अंदर और दूसरा ट्रायल बैलेंस के ट्रायल बैलेंस के अंदर मिलेगा तो उसका ट्रीटमेंट कितने जगह? बोलो, एक जगह। कहाँ? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में। यदि एडजस्टमेंट में मिलेगा तो ट्रीटमेंट कितने जगह? कितने जगह? दो जगह, राइट। नंबर वन कहाँ? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में। दूसरा बैलेंस शीट के एसेट साइड में। रिलेटिंग एसेट से क्या करेंगे? लेस करेंगे। रिलेटिंग एसेट से। क्या ये बातें क्लियर हुई? समझ में आया? Okay, next appreciation. Appreciation, appreciation है बच्चे, एप्रिसिएशन का ट्रीटमेंट कितनी जगह होगा? सॉरी, एप्रिसिएशन कितनी जगह मिल सकता है? दो जगह, एक ट्रायल बैलेंस के अंदर, दूसरा ट्रायल बैलेंस के अंदर मिलेगा तो ट्रीटमेंट कितनी जगह? कहाँ? बैलेंस शीट के एसेट साइड में, बैलेंस शीट के एसेट साइड में, ठीक है, बैलेंस शीट के एसेट साइड में। दूसरा तो बच्चे ये बताओ, यदि एडजस्टमेंट आइटम में मिलेगा तो कहाँ, कितने जगह होगा? यदि आपका पहला तो हो गया कि ट्रायल बैलेंस के अंदर मिलेगा, ट्रायल बैलेंस के अंदर मिलेगा तो, तो उसका ट्रीटमेंट सिर्फ कितने जगह? एक जगह, वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के कहाँ? क्रेडिट साइड में। और दूसरा यदि बाहर रहेगा तो उसका ट्रीटमेंट कितने जगह? दो जगह, पीएल अकाउंट के क्रेडिट साइड और दूसरा कहाँ? बैलेंस शीट के एसेट साइड में। रिलेटिंग एसेट में क्या करेंगे? ऐड करेंगे। क्या यहाँ तक सब क्लियर है? उसके बाद बताए थे Accrued Income और Unaccrued Income. Accrued Income और Unaccrued Income की बात यदि करो तो Accrued Income भी कितने जगह मिल सकता है? दो जगह, एक ट्रायल बैलेंस के अंदर और दूसरा ट्रायल बैलेंस के बाहर। ट्रायल बैलेंस के अंदर मिलेगा तो उसका ट्रीटमेंट सिर्फ कितने जगह? एक जगह, वो कहाँ? बैलेंस शीट के एसेट साइड में। यदि आपका बाहर मिलेगा तो उसका ट्रीटमेंट कितने जगह? दो जगह, एक आपका कहाँ? बोलो पीएल अकाउंट के क्रेडिट साइड में, और दूसरा आपका मतलब पीएल अकाउंट के क्रेडिट साइड में रिलेटिंग आइटम में क्या करेंगे? ऐड करेंगे, और दूसरा बैलेंस शीट के कहाँ दिखाएंगे? एसेट साइड में, राइट, ओके। फिर हमारा Unaccrued Income क्या है? Unaccrued Income. Unaccrued Income की यदि बात करेंगे तो Unaccrued Income की आपका यदि बात करेंगे तो बच्चे आ, मतलब उसमें भी हमारा ट्रेड आपका कितने जगह मिल सकता है? दो जगह, एक आपका ट्रायल बैलेंस के अंदर और ट्रायल बैलेंस के बाहर। क्या क्लियर है? तो ट्रायल बैलेंस के अंदर मिलेगा तो उसका ट्रीटमेंट सिर्फ कितने जगह? एक जगह, वो बैलेंस शीट के कहाँ? लायबिलिटी साइड में। यदि एडजस्टमेंट में मिलेगा तो ट्रीटमेंट कितने जगह? दो जगह। रिलेटिंग इनकम में क्या करेंगे? लेस करेंगे, और दूसरा बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में क्या करेंगे? शो करेंगे। क्या यहाँ तक सबका क्लियर है? ओके, तो अब हम लोग चलें नए आइटम को सीखते हैं, है ना। आइए, तो आज हम सभी लोग जो सीखने वाले हैं इस आपका फाइनल अकाउंट विथ एडजस्टमेंट का सबसे आपका इंपॉर्टेंट आपका जो है टॉपिक पढ़ने वाले हैं, यानी इंपॉर्टेंट आइटम पढ़ने वाले हैं, है ना। और इसका परिवार सबसे बड़ा परिवार माना जाता है, यानी Bad Debts से रिलेटेड। क्या? Bad Debts से रिलेटेड, है ना। तो बच्चे अब उसी के आइटम के बारे में हम बताने वाले हैं और आइटम नंबर आपका 11 होगा। कितने हो गए? 11। तो लिखा जाए मेरे साथ सबसे पहले, बोलना बंद करें। Bad Debts, further Bad Debts, new reserve, old reserve, नंबरिंग थोड़ा सा चेंज करना पड़ा। Bad Debts, उसके बाद होगा Bad Debts रिकवर्ड, एक होगा ओल्ड रिजर्व, चौथा नंबर पे होगा न्यू रिजर्व और पांचवा नंबर पे होगा फर्दर Bad Debts. इसे चेंज करना जरूरी था। ऊपर वाला तीनों रहेगा ट्रायल बैलेंस के अंदर, कहाँ रहेगा? और चौथा और पांचवा रहेगा ऑलवेज कहाँ? ट्रायल बैलेंस के बाहर, मींस कहाँ? एडजस्टमेंट में। कहाँ रहेगा? एडजस्टमेंट में। सब याद हो जाएगा, पहले नोट करिए।
हो गया ये। देखिए अब पूरी बात, ये जो आपका फाइव आइटम्स आप लोगों ने अभी देखा है ना, टोटल एक एक करके पूरी बात को समझिए, लिखना बिल्कुल बंद, ठीक है। ये है Bad Debts का फैमिली। ये किसका फैमिली है? Bad Debts का फैमिली है। इसके फैमिली में टोटल कितने मेंबर हैं? पांच। पहले मेंबर का नाम क्या है? दूसरे मेंबर का, तीसरे मेंबर का, चौथे का नाम, पांचवें का नाम। अब ये सब क्या है, अब एक एक परिवार से मैं आपका परिचय करवाता हूं, ठीक है। एक एक फैमिली मेंबर के बारे में आप पहले जानिए, तब आप उसका ट्रीटमेंट जान पाएंगे, राइट। बिल्कुल आपका आपकी लैंग्वेज में हम सब लोग अनेक यहाँ पे डे टू डे लाइफ से रिलेटेड एग्जांपल देते हुए हम आपको समझाएंगे, राइट। तो नंबर वन सबसे पहला कहता है सर Bad Debts होता क्या है, है ना, क्या Bad Debts है? वन बाय वन आप बातों को समझते चलिए। भैया मान लीजिए कि हम सभी लोग बिजनेस कर रहे हैं, क्या आप लोग बिजनेसमैन हैं? तो हम लोग बिजनेस तो चलाते ही हैं। मान लीजिए कि हमारा जो करंट ईयर है दो हज़ार, हमारा जो है आपका दो हज़ार आपका तेईस और क्या है चौबीस है, ठीक है। कोई भी किसी अकाउंटिंग ईयर में भाई बिजनेस तो करता ही रहता है, हम सब लोग भी बिजनेस क्या हो रहा है कर रहे हैं, है ना। अभी दो हज़ार चौबीस है या पच्चीस है? चौबीस ही है, है ना, ठीक है। तो ये है ना कि यहाँ पे दो हज़ार तेईस और चौबीस का हम लोग बिजनेस करते आ रहे हैं। स्वाभाविक है वन अकाउंटिंग ईयर में टोटल बारह महीने होते हैं। एक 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 करके सवाल का जवाब देते जाइएगा। क्या आप सब लोग ऑलवेज और ऑलवेज क्या केवल नगद बेचते हैं या उधार भी बेचते हैं?
पहला सवाल का जवाब मिला, उधार भी बेचते हैं। अब क्या उधार जितना आप लगाते हैं क्या सारे पैसे वापस मिल जाते हैं या डूबता भी है? बिल्कुल सही बात है। तो भैया जो हमें जो डूब, जो पैसा डूब जाता है उसे कहते हैं Bad Debts. क्या कहते हैं? अब देखो, इससे भी थोड़ा इंटरेस्टिंग कहानी सुनिए इसके पीछे। एक बात बताओ, मान ली जाए कि आप सब लोग अभी अभी आपने अभी आपने एक्सेप्ट किया कि सर हाँ उधार बेचना पड़ता है, बिजनेस करने के लिए उधार क्या होगा, बेचना पड़ेगा। तो मान लीजिए कि मैंने 20 लाख का उधार लगाया या 50 लाख का मैंने क्या किया, लोगों को मैंने उधार दिया, है ना। तो जिन लोगों से हमें पैसा लेना है वो हमारे लिए क्या कहलाता है, डेटर्स। क्या कहलाता है? डेटर्स। क्या कहलाता है बच्चे? डेटर्स कहलाता है। हमारे लिए वो डेटर्स कहलाता है। अब डेटर्स आपका तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार का? तीन प्रकार का, है ना। इसके साइकोलॉजी विस्तार से समझने के लिए मैं ये आपका मैं डिटेल से बताने जा रहा हूं। ये जो डेटर्स होते हैं वो तीन प्रकार के डेटर्स होते हैं, है ना। एक सबसे पहला जो होता है गुड डेटर्स। क्या बच्चे? गुड डेटर्स होता है। दूसरा होता है डाउटफुल डेटर्स। क्या होता है? डाउटफुल आपका जो है, ये जो आपका डाउटफुल आपका क्या हो जाता है, डेटर्स हो जाता है ना। डाउटफुल आपका क्या है, डेटर्स हो जाता है। तीस, और ये आपका क्या है, गुड डेटर्स है। और तीसरा कैटेगरी जो होता है Bad Debts का। किसका? Bad Debts. अब सबके बारे में आप क्या करिए, जानिए, समझिए। आप लोग भी एक्सपीरियंस होगा, आप जब बिजनेस कर रहे होते हैं या अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में देखिए, आसपास पड़ोस में कुछ एग्जांपल्स को आप देखिएगा। जितना आप बकाया लगाते हैं अपने कस्टमर को, कुछ ऐसे बड़े अच्छे कस्टमर होते हैं कि जो आपको लेकर कहा करके जाएगा कि मैं दस दिन के अंदर पैसे दे दूंगा, है ना, तो वो क्या होगा, दस दिन भी लगने नहीं देगा, सात दिन के अंदर ही अपने मन से आकर के पैसा आपको क्या करेगा, दे देगा। क्या ऐसा होता है या नहीं? कुछ ऐसे आपके अच्छे कस्टमर होते हैं जिससे मांगना नहीं पड़ता, वो जितना समय आपको कह के ले जाएगा उससे कम समय में आकर के दे देगा, और यदि लेट रहेगा तो आके ये भी कह देगा कि थोड़ा सा दो दिन क्या होगा, लेट हो जाएगा। क्या बात समझ में आ रही है? क्या बच्चे ऐसे आपका जो है, ऐसे कस्टमर जो बिना आपका मांगे हुए <clears throat> पैसे आपको ला करके दे देता है, तो ऐसे कस्टमर को हम लोग क्या कहते हैं, गुड डेटर्स कहते हैं। क्या इसके पास कभी भी पैसा डूबेगा? कभी नहीं, इम्पॉसिबल। क्या ऐसे कस्टमर को, ऐसे आपके कस्टमर को हर लोग उधार देना चाहेगा या नहीं चाहेगा? Welcome है। ये मार्केट में आने के यहाँ पे जब भी गुजरेगा इसके बारे में लोग जानते हैं कि ये बड़े अच्छे कस्टमर लोग हैं, बड़े अच्छे लोग हैं। हर लोग, हर आपका बिजनेसमैन कहता है सर आप ले जाइए ना, आपसे मांगने कौन गया, क्योंकि इसका साइकोलॉजी ये जानता है। ये आदमी ऐसा है कि भैया ले जाएगा दस दिन का करके, लेकिन एक हफ्ता में क्या हुआ, परेशान रहेगा, वो ला करके पैसा क्या करेगा, दे देगा। हम सब लोगों में भी बहुत सारे लोगों की साइकोलॉजी ये होगी।
बोलिए, क्या समझ में आ रहा है? ये जस्ट आपका साइकोलॉजी का मामला है। क्या है? साइकोलॉजी का मामला है। क्या ये पॉइंट क्लियर हुआ? आ रहा है समझ में? तो ये ऐसे कस्टमर्स को, ऐसे डेटर्स को हम लोग क्या कहते हैं? गुड डेटर्स। और ऐसे लोगों के पास कभी भी पैसा डूबता नहीं है। इसको तो हर लोग, पूरा मार्केट उधार आपका बुला बुला के देता है। <laughs> ले जाइए ना सर, कौन पैसा आपसे मांगता है, है ना? क्यों? क्योंकि आप जान रहे हैं कि भैया पैसे का कोई प्रॉब्लम होगा ही नहीं इसके यहाँ, मेरा प्रॉफिट भी बनेगा, है ना। चलो, दूसरा पहला नंबर हो गया। दूसरा डेटर्स की कहानी सुनिए। कुछ आपने डेटर्स को ऐसा सुना होगा, कुछ लोगों के बारे में, कुछ डेटर्स को आप ऐसे जानते होंगे कि जिसको बकाया आपका आपने दिया तो पूरा तो नहीं डूबेगा, लेकिन शक है कि कुछ ना कुछ तो इसके पास अब गया तो डूब जाएगा। ये भी बात है, पूरा नहीं डूबेगा लेकिन कुछ आपका मिलेगा और कुछ क्या होगा, डूब जाएगा। क्या समझ में आ रहा है? तो कुछ ऐसे कस्टमर्स होते ही हैं कि जिसके पास मैंने बकाया दिया तो एक नंबर का बेईमान तो नहीं है, लेकिन एक नंबर का ईमानदार भी नहीं है, ठीक है ना। तो भाई इसका मतलब ये हुआ कि भाई इसका मतलब ये हुआ कि आपने जितना बकाया लगाया है वो पूरी पैसा आपको वापस क्या होगा, नहीं करेगा, कुछ ना कुछ आपका क्या होगा, डूबेगा ही डूबेगा। ऐसे कस्टमर को हम लोग कहते हैं क्या, Doubtful Debts. क्या कहते हैं? Doubtful Debts. क्या समझ में आ रहा है? क्या पॉइंट क्लियर हो रहा है? तो ऐसे डेटर्स के पास कुछ पैसे डूब जाते हैं, लेकिन मैक्सिमम पैसे क्या होते हैं, आ जाते हैं। मैक्सिमम पैसे क्या होते हैं, आ जाते हैं, ठीक है। और तीसरा भी कैटेगरी है कि कुछ ऐसे कस्टमर होते हैं जिसको ले गया तो दोबारा आपके दरवाजे क्या होगा, आएगा नहीं, आपका रोड ही छोड़ देगा, आपका एरिया छोड़ देगा। बात समझ में आ रही है? पक्का वो इसी नीयत से लेके जाता है। पहला ऐसा शो करेगा, पहले विश्वास बनाने के लिए स्टार्टिंग के दिनों में क्या करेगा, ए बच्चे सीरियस रहिए। अब आपका कहता है कि आपका, आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं वो जो प्लान बी में चलता है, प्लान बी में चलेगा, आपके पास आएगा कोई नया कस्टमर बन के आएगा और महीना दो महीना क्या होगा, फटाफट नगद आपका खरीदेगा, नगद खरीदेगा। आप भी सोच रहे हैं कि बड़ा अच्छा कस्टमर आया है, आपका हमेशा पर डे हजार, हजार पांच सौ का सामान ले जा रहा है और फटाफट निकाल के देते भी जा रहा है। किसी दिन बोला कि भाई आपका आज है ना कि मैं पैसा नहीं ला पाया, दो हजार रुपये का उधार ले गया, अगले दिन ला के दे दिया। किसी दिन पांच हजार उधार ले गया, फिर अगले दिन आकर के दे दिया। क्या समझ में आ रहा है? और यदि सोचिए ये बड़े लेवल पे बात सुझी सोचिएगा, कहीं आपका दस हजार ले गया, आपका ला के दे दिया। पहले क्या हो रहा है, विश्वास बना रहा है, विश्वास बना रहा है, समझ गए? अब जरा सोचिए इसको बड़े बिजनेस पे लेवल पे सोचिए, लाख दो लाख रुपया लिया, उधार लिया, दे दिया, पांच लाख लिया, दे दिया, पचास लाख लिया, दोबारा नहीं आया।
समझे? तो ऐसे कस्टमर जिसके पास जाने के बाद पक्का भरोसा हो जाए कि अब तो ये भैया मिलने वाला है नहीं। पहले अब उसके बारे में बाद में जब पता चला कि अरे ऐसा ऐसा आपने जब लोगों को सुनाया तो कहता है वो अच्छा वो, वो तो बड़ा नटवर लाल है, हा? कहीं भी किसी एरिया में जाता पहले विश्वास पैदा करता है, उसके बाद ठग करके निकलता है, है ना। और वो उसको जो है ना कि यहाँ पे वैसे लोग जो हैं तो बच्चे जिसके पास मेरा पूरी तरह पैसा डूब जाए, पैसा रिकवर होने का कोई चांसेस ना हो, तो वैसे डेटर्स को हम लोग क्या कहते हैं, Bad debtor. क्या समझ में आ रहा है? Bad Debtors कहते हैं। और इसके बहुत सारे रीजन हो सकते हैं बच्चे, रीजन आपका बहुत सारे हो सकते हैं। हो सकता है आपका क्या हो, आपका वो बेईमान हो, या तो आपका हो सकता है मर गया हो, पागल हो गया हो, दिवालिया हो गया हो, बहुत सारे रीजन हो सकता है, है ना। खैर, तो मैंने तो पहले ये टाइप्स ऑफ क्या बताया, डेटर्स की कहानी बताया। अब समझिए, मान लिया जाए कि आप लोगों ने किसी अकाउंटिंग ईयर में, जैसे 2000 आपका 20 और 21 की बात करूं मैं, आपने 20 लाख रुपया उधार दिया। कितना दिया? 20 लाख उधार दिया, लेकिन आपको 18 लाख रुपया मिल पाया है। कितना मिला? 18 लाख, लेकिन 2 लाख रुपया मिल नहीं पाया। वो शहर छोड़ दिया, मर गया, या आपका क्या हुआ पता ही नहीं चल रहा है अब, है ना, एड्रेस चेंज कर लिया। तो ये 18 लाख रुपया मिला और 2 लाख रुपया क्या हुआ, नहीं मिला। तो 2 लाख रुपया जो नहीं मिला ये हमारा कहलाएगा क्या, Bad Debts कहलाएगा। क्या कहलाएगा? Bad Debts कहलाएगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो जब किसी अकाउंटिंग ईयर में ये पूरी तरह क्लियर हो जाए कि पैसा मेरा डूब चुका है, तो उस अमाउंट को हम लोग क्या कहते हैं, Bad Debts कहते हैं। क्या कहते हैं? Bad Debts कहा जाता है। क्या ये बातें समझ में आ रही है? क्लियर हुआ? अब जरा सोचो, कभी-कभी ऐसा भी होता है, ये आपका Bad Debts की कहानी है, तो बच्चे ये तो मैंने आपको बता दिया Bad Debts, तो इसका मतलब अकाउंटिंग ईयर के बीच में यदि हमारा क्लियर हो जाता है कि मेरा पैसा डूब गया, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, Bad Debts कहते हैं। क्या कहते हैं? Bad Debts कहते हैं। क्या ये पॉइंट क्लियर है? अब देखो, सवाल उठा सर, अब हमें ये तो Bad Debts की पता चल गया, अब लेकिन उसमें नई नए वर्ड्स बहुत सारे हैं सर। Bad Debts रिकवर्ड है, ओल्ड रिजर्व है, न्यू रिजर्व है, फर्दर Bad Debts है, ये सब क्या होता है वन बाय वन मैं अभी समझाऊंगा, है ना, वन बाय वन। आज कोई न्यूमेरिकल का टेंशन मत लीजिएगा, ना तो उधर कोई टास्क मिला ना तो आज इधर मिलने वाला है, ठीक है ना। ये थ्योरी क्या होगा अगले क्लास तक में कंप्लीट होगा, इसका 7-8 केस बनेगा, है ना। बड़े शानदार टॉपिक है, तो इसलिए पूरे मन और ईमानदारी से क्या कीजिएगा, कंप्लीट करिएगा। बात समझ में आ रही है या? तो बच्चे जरा सोचो, तो मैंने यहाँ पे ये बताया कि ये आपका यदि साल के बीच में ये कंफर्म हो जाए कि मेरे पैसे क्या हुआ डूब चुके हैं, तो वो हमारा क्या कहलाता है, Bad Debts. क्या कहलाता है? अब देखो, अब मैं आपको समझाने जा रहा हूं नया टॉपिक, न्यू रिजर्व। क्या?
न्यू रिजर्व, या उसी को कहते हैं provision for bad and Doubtful Debts. क्या कहते हैं? Provision for bad and Doubtful Debts कहते हैं। ये कोई भी अकाउंटिंग ईयर मैं ले लूं, बैस और क्या मैंने ले लिया, तैस ले लिया। तो बच्चे ये आपका अब provision for bad and Doubtful Debts का ये दूसरा नाम क्या है? न्यू रिजर्व। क्या नाम है? अब देखो तो आपका रिजर्व का नाम आ गया, प्रोविजन का नाम आ गया, है ना। अब आपको ये समझना बहुत जरूरी होगा कि sir what is the meaning of reserve, provision and fund. What is the meaning of reserve, provision and fund? ये क्या होता है, होता क्या है पहले ये तो जान लें, है ना। तो चलिए हम लोग पहले इस पे क्या करते हैं, पूरा डिटेल्स में हम लोग सुनते हैं। What is the meaning of reserve, provision and fund, क्या होता है इसके बारे में। एक बात बताइए, हम सब लोगों के लाइफ में क्या ऑलवेज सभी लोग है ना, हम लोग के लाइफ में ऑलवेज सभी चीजें क्या सर्टेन है या कुछ अनसर्टेनिटी भी है? या हम लोग दूसरे सवाल का फिर जवाब दीजिए, क्या हम लोग ऑलवेज खुश ही खुश रहते हैं या कभी दुखी भी होते हैं? क्या बिजनेस में ऑलवेज केवल प्रॉफिट ही प्रॉफिट होता है या लॉस भी होता है? ये सर ये आपका प्रक्रिया है, है ना। तो बच्चे जिस प्रकार से हम लोगों के लाइफ में, जिस प्रकार से हम लोगों के लाइफ में काफी उतार चढ़ाव आते रहते हैं, कभी उतार चढ़ाव आता रहता है, है ना। कभी हम लोग बहुत खुश भी हो रहते हैं, कभी हम लोग बहुत दुखी भी होते हैं, कभी खुशी कभी गम। बात समझ में आ रही है ये? तो ये सिलसिला क्या होता है, चलता रहता है, ये सिलसिला चलता रहता है। उसी प्रकार से एज ए बिजनेसमैन जब हम लोग बिजनेस करते हैं तो कभी लाखों का प्रॉफिट तो कभी लाखों का नुकसान भी उठाना पड़ता है, है ना। तो बच्चे कभी लाखों का प्रॉफिट कभी लाखों का नुकसान उठाना पड़ता है। तो भाई प्रॉफिट होता है तब तो इंसान काफी खुश होता है, लेकिन लॉस होता है तो इंसान क्या होता है, मायूस हो जाता है, चेहरा लटक जाएगा। बात समझ में आ रही है ऐसे? तो खैर एक बिजनेसमैन, एक बात बताइए, ये जा आप जरा सोचिए, आप ह्यूमन साइकोलॉजी को समझिए। एक बिजनेसमैन करोड़ों रुपया कमाया, क्या आपको चिल्ला चिल्ला के बताता है क्या करोड़ों रुपया कमाए हैं पिछले तीन चार सालों में? बताता है ना, बुला बुला के बताता है, अपने रिश्ते नातेदारी फ्रेंड वगैरह को सबको बुला के बताता है, जानते हो दस करोड़ रुपया कमाए हैं। क्या बताता है जी? नहीं बताता। लेकिन यदि आपका दुर्भाग्य से कभी लॉस हो जाए, पचास लाख का हो जाए, एक करोड़ का लॉस हो जाए, क्या वो बताता या नहीं बताता? खूब बुला बुला के बताएगा, बोलेगा सर बैठिए ना, चाय पीजिए, जानते हैं क्या हुआ, क्या हुआ, एक करोड़ रुपए का लॉस हुआ। फिर दूसरे का भी उठाएगा, जानते हैं क्या हुआ, डेढ़ करोड़ का लॉस हुआ। समझ गए? मतलब भैया जिस समय आप दस करोड़ कमाए थे उस समय तो नहीं बताए थे, ठीक है।
हाँ तो काला टीका लगा देगा। चलो ठीक है, तो हाँ हाँ चलिए ठीक है, ठीक है, समझिए पहले बात को, वो तो अलग चीजें हैं, लेकिन ये पहले समझते चलिए, है ना, आराम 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 से, ठीक है, सीखिए। तो मैंने ये जैसा कहा कि भाई एक तरफ आपका, तो मेरा ये मतलब ये ह्यूमन साइकोलॉजी होता है, ह्यूमन साइकोलॉजी, इसमें कोई नहीं बचा, हम सब लोग हैं शामिल, ठीक है ना, हम सब लोग हैं। इसी यानी कि यहाँ पे क्या होता है, कैरेक्टरिस्टिक्स से हम लोग आगे ही बढ़ते हैं, ऐसा ही चलते हैं हम लोग, है ना। अब जरा सोचो, कहता है रिजर्व क्या है, फंड क्या है, है ना, और प्रोविजन क्या है, ये तीनों के बारे में समझिए। जैसे एक बात आप बताइए, आप लोग अपने घर परिवार में देखते होंगे, क्या मम्मी पापा जितना पैसा कमाते हैं क्या सारे पैसे खर्च कर देते हैं या भविष्य के लिए बचाते भी हैं? बचाते हैं ना, हाँ बचाते हैं, है ना। तो भाई आप जरा सोचो, मान लीजिए जितना पैसा कमाए, है ना, उसमें से आपका मान लीजिए कि हर साल आपका पचास लाख रुपए का प्रॉफिट है, हर साल आपका पचास लाख रुपए का इनकम है किसी फैमिली का, या किसी का पांच लाख इनकम है या दस लाख इनकम है, तो उसी के हिसाब से यानी कि मम्मी पापा क्या करते हैं, प्लान बनाते हैं भाई। जिसका पचास लाख है, जिसका प-, पांच करोड़ है तो उसके हिसाब से चलेगा, जिसका दस लाख है, पांच लाख है तो उसी के हिसाब से आपका क्या होगा, आपका प्लानिंग चलेगी। बात समझ में आ रही है? लेकिन सभी लोगों का प्रयास ये रहता है कि जितना मैं कमा रहा हूं उसमें सारे पैसे खर्च ना किया जाए, कुछ पैसे खर्च किए जाएं और कुछ पैसे भविष्य के लिए क्या हुआ, बचा करके रखा जाए। भविष्य के लिए लोग बचाना क्यों चाहते हैं? क्योंकि भविष्य हमारा क्या है, अनसर्टेनिटी है, अनिश्चितताओं से भरा हुआ है, आ, निश्चितताओं से भरा हुआ है। यदि हर चीजें हमें पहले से मालूम हो जाए तो क्या डर लगेगा? अनसर्टेन है, भविष्य के गर्त में क्या छुपा हुआ है, अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी हो सकता है। ओके, तो इसका मतलब है उसी अनसर्टेनिटी से डर लगता है, है ना, और उसी अनसर्टेनिटी को कंपल, मान लीजिए हो सकता है नौकरी उसकी चली जाए, हो सकता है साल दो साल उसको बैठ करके पूरी फैमिली को खिलाना पड़े, हो सकता है किसी तरह का आपका कोई आपका लंबी बीमारी में खर्चे हो जाए, है ना, बहुत तरह के समस्याएं हो सकते हैं। ओके, तो ऐसे विपरीत परिस्थितियों से निपटने के लिए, ऐसे एक्सीडेंटल लॉसेस से निपटने के लिए फैमिली क्या करती है, अपने इनकम का कुछ हिस्सा बचा करके भविष्य के लिए क्या होता है, रखता चला जाता है। और वो धीरे धीरे जो पैसा जमा होता है उसी को हम लोग क्या कहेंगे, रिजर्व भी नाम बोलेंगे। क्या बोलेंगे, रिजर्व। ये फैमिली रिजर्व हुआ। ये क्या हुआ? लेकिन भैया हम लोगों को फैमिली रिजर्व से कोई लेना देना नहीं है, हम लोगों तो बिजनेसमैन है। हम लोग क्या हैं, हम अपने बिजनेसमैन के नजरिए से सोचिए, है ना। तो बिजनेसमैन के नजरिए से सोचिए। अब बताओ, जितना हमारा प्रॉफिट होता है, जितना हम लोग पैसे आपका प्रॉफिट के रूप में अर्न करते हैं, क्या सारे के सारे पैसे हम बिजनेस से खर्च कर दें क्या? बोलो, नहीं। तो हमें, हम अपने बिजनेस में हो सकता है लाखों का नुकसान हो जाए, क्या पता आपका हो सकता है कि आपका बिजनेस का ट्रेंड क्या हो, चेंज हो जाए, क्या पता, अनसर्टेनिटी से भरा हुआ है। तो जब भी कोई बिजनेसमैन अपने इनकम का या प्रॉफिट का वह हिस्सा, जब भी कोई बिजनेसमैन अपने इनकम या प्रॉफिट का वह हिस्सा जो फ्यूचर में आने वाले इमरजेंसी या एक्सीडेंटल लॉसेस से बचने के लिए अपने इनकम या प्रॉफिट का हिस्सा जो भविष्य के लिए ट्रांसफर करके रखता चला जाता है, उसी को क्या कहते हैं? रिजर्व का नाम देते हैं। क्या कहते हैं? रिजर्व का नाम देते हैं। क्या ये बातें सबको समझ में आई? ऐसे मैं दो लोगों की कहानी सुनाने जा रहा हूं, थोड़ा सा आप डिसीजन लीजिएगा कौन बेटर ऑप्शन है, ठीक है। एक मिस्टर राम है और मिस्टर श्याम है। मिस्टर राम और मिस्टर श्याम। मिस्टर राम और मिस्टर श्याम दोनों का जो सैलरी पैकेज है 25 लाख पर एनम, कितने? मतलब 2 लाख रुपया प्रति महीना से ज्यादा ही कमा रहा है दोनों। मिस्टर राम और मिस्टर दोनों एक ही कंपनी में है, दोनों एक ही कंपनी में है। एक मिस्टर राम है और मिस्टर क्या है, श्याम है, ठीक है ना। दोनों की कहानी सुनिए, दोनों का सोच में काफी डिफरेंसेस है। मिस्टर राम जो है ये थोड़ा सा आपका भविष्य के बारे में आपका थोड़ा सीरियस रहता है और आपका उसी के हिसाब से प्लान करके चलता है। लेकिन मिस्टर आपका श्याम जो है वो आपका प्रेजेंट में केवल जीना जानता है और जीना चाहता है, है ना। अब देखिए दोनों के अपने अपने पॉजिटिव, पॉजिटिव भी है और कुछ का नेगेटिव भी है। अब जरा सोचो, ये मिस्टर राम जो है ये 2 लाख रुपया पर मंथ आपका जो कमा रहा है, है ना, मैं 25 लाख से 24 लाख ही कर देता हूं एग्जैक्ट, ठीक है, ताकि दो दो का, दोनों का आपका इनकम कितना हो गया, दो दो लाख रुपया। मिस्टर राम जो है अपने परिवार पे केवल और केवल आपका जो है 1 लाख रुपया पर महीना खर्च करता है। कितने? 1 लाख रुपया। और 1 लाख रुपया भविष्य के लिए क्या होता है, बचा करके रख लेता है, स्वाभाविक है। लेकिन जबकि श्याम 2 लाख रुपया पर मंथ अपने फैमिली पे क्या करता है, खर्च करता है। बताइए दोनों का लाइफ स्टाइल आपका डिफरेंस, डिफरेंस होगा या नहीं होगा? ये ज्यादा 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 से ज्यादा चकाचौंध में श्याम जिएगा कि नहीं जिएगा? इसका यानी कि यहाँ पे ग्लैमरस आपका लाइफ आपका क्या होगा, चलता जाएगा। स्वाभाविक है, 2 लाख रुपए पर मंथ क्या हो रहा है, खर्च कर रहा है, और ये 1 लाख रुपया, ठीक है ना, जो नीड्स आपका, तो ये 1 लाख रुपया लेकिन भविष्य के लिए बचा के रख रहा है, लेकिन ये भविष्य के लिए बचा के नहीं रख रहा है। स्वाभाविक है, ये आए दिन है ना कि यहाँ पे क्या हुआ, घूमने फिरने के लिए जाता रहता है, होटल रेस्टोरेंट, तरह तरह का ड्रेसेस, है ना, जो भी यानी कि मार्केट में ड्रेसेस आया बस यूज कर रहा है, इस्तेमाल कर रहा है। जब भी कोई नए नए आपके जगह पे आपका जाना हो तो आपका जाने में कभी कोई हिचक क्या है, नहीं है। लेकिन ये इंसान अपना सोच समझ करके अपने इनकम के हिसाब से प्लानिंग करके क्या हो रहा है, चल रहा है।
बात समझ में आ रही है? स्वाभाविक है, ये ज्यादा ग्लैमर में जी रहा है और ये थोड़ा सा ग्लैमर में कम जी रहा है। क्या बात समझ में आ रही है? लेकिन एक दिन की संजोग की बात है कि कंपनी के काम से दोनों जा रहा था, कंपनी के काम से दोनों जा रहा था, कार एक्सीडेंट हो गया, कार दोनों इंजर्ड हो गया और दोनों को जो है हॉस्पिटलाइज होना पड़ा, दोनों को हॉस्पिटलाइज होना पड़ा। और दोनों को जब हॉस्पिटलाइज होना पड़ा तो दोनों के आपके ट्रीटमेंट पे पांच पांच लाख रुपए का खर्च है। कितने का? और अगले चार महीना आपका क्या हुआ, डॉक्टर ने कहा कि बेड रेस्ट पे भी रहना पड़ेगा। ठीक है, अब बताओ मिस्टर राम और मिस्टर श्याम की फैमिली में क्या डिफरेंसेस आने वाला है, समझिएगा। मिस्टर राम की फैमिली जो पांच लाख रुपया जो अभी खर्च होने वाला है, क्या उस खर्च को करने के लिए क्या किसी के आगे हाथ, आपका हाथ आपका क्या होगा, फैलाना पड़ेगा क्या? लेकिन मिस्टर श्याम की फैमिली को क्या दूसरों के सामने हाथ फैलाना पड़ेगा कि नहीं? बोलिए। और क्या खाने के लिए भी लोगों से लोन लेना पड़ेगा कि नहीं? लेकिन क्या मिस्टर राम की फैमिली को कहीं से लोन लेना पड़ेगा? क्या कर्ज लेना पड़ेगा? तो दोनों में अच्छा प्लानर कौन? मिस्टर राम। बच्चे आप लोग भी अपने लाइफ में ये लेसन ले सकते हैं। बात समझ में आ रही है? जब भी आप बड़े होंगे, अपने घर परिवार को जब संभालिएगा, तो ऑलवेज केवल और केवल अपने इनकम का एक हिस्सा आप जरूर है कि फ्यूचर के नाम पे क्या करेंगे, सेव करेंगे। बात समझ में आ रही है? ओके, ये बात समझिए। तो भाई इसको तो अब जीने के लिए भी क्या होगा, दूसरों के पैसे के ऊपर डिपेंड करता है। ये लोन पे लोन आपका कर्ज से क्या होगा, कर्ज के दलदल में क्या होगा, चलता चला जाएगा। जबकि ये क्या है, अपने जमा पैसे से क्या होगा, इस संकट से निकल जाएगा और फिर से इसकी लाइफ अपनी पटरी पे क्या होगा, लौट आएगा। लेकिन ये लोन पे क्या होगा, इसका लाइफ चलना क्या होगा, शुरू हो जाएगा। क्या बात समझ में आ रही है? तो दोनों में बेटर कौन ऑप्शन? ठीक उसी प्रकार से जरा सोचिए, हम लोग भी एज ए बिजनेसमैन, हम लोग भी बिजनेसमैन, आप बताओ बिजनेसमैन भी हैं, हम लोग बिजनेसमैन हैं, तो मान लीजिए कि ठीक है, आप जितना प्रॉफिट कमा रहे हैं सारे के सारे खर्च कर दे रहे हैं और आपका भविष्य के लिए कुछ बचा के नहीं रखा, और आपका अगले साल मान लीजिए पचास लाख का लॉस हो गया और उस लॉस को सहने का क्षमता नहीं है, क्षमता नहीं तो बिजनेस क्या होगा, फेल कर जाएगा और क्या होगा, बिजनेस क्या होगा, बंद हो जाएगा। लेकिन यदि आप पहले से सोचे होते कि कुछ पैसा हम भविष्य के लिए क्या हुआ बचा करके रखते और पचास लाख का नुकसान होता, तो उस लॉस को भी निपटने के लिए मेरे पास फंड था या नहीं था? बोलो। तो इसका मतलब है कि आपका वैसा बिजनेसमैन सही है जो पहले आपका क्या होता है, प्रॉफिट का कुछ हिस्सा भविष्य के लिए बचा करके रखता चला जाता है। हो सकता है एक्सीडेंटल। तो अब देखो दो तरह की जिम्मेदारियां हम लोगों के ऊपर होता है, एक नोन और दूसरा अननोन। नोन और अब सर नोन और नोन लाइबिलिटीज क्या होता है, अननोन लाइबिलिटीज क्या होता है? एक बात बताओ, नोन लाइबिलिटीज क्या है बच्चे? हम लोग अपने फैमिली लाइफ का, मैं बिजनेस से रिलेट करता जा रहा हूं बार बार, कुछ आ रहा है समझ में? हम लोग अपने फैमिली लाइफ में जरा सोचिएगा, ठीक है ना, मैं पंद्रह से बीस मिनट आप लोगों का समय लूंगा, आज इतना तक मैं कंप्लीट करूंगा, राइट? ओके, इसलिए आराम से एकदम फ्री आपका जो है दिमाग में पूरी बात जाने दीजिएगा, ठीक है ना। ओके, तो मैं ये कह रहा हूं कि आपका मैं कौन सा टॉपिक बोल रहा था? जस्ट सीरियस सीरियस। हाँ हाँ लाइबिलिटी, हाँ दो तरह के लाइबिलिटीज हैं। हम लोग के फैमिली लाइफ में यदि बात करें तो दो तरह की जिम्मेदारियां हैं, एक नोन लाइबिलिटीज और दूसरा अननोन लाइबिलिटी। नोन लाइबिलिटीज क्या है भाई? एक फैमिली का, एक पेरेंट्स का नोन लाइबिलिटीज क्या है कि बच्चों का हमें अच्छा हायर एजुकेशन देना है। बच्चे यदि अभी पढ़ रहे हैं तो चलो छोटा बहुत आपका थोड़ा बहुत खर्चे में क्या हो रहा है, पढ़ाई कर रहा है, ठीक है ना। यदि उसको हायर एजुकेशन के लिए आपको फॉरेन कंट्री भेजना है, अदर स्टेट भेजना है, कोई बड़े से अच्छे से अच्छे डिग्री हासिल करना है, तो क्या उसमें आपका बहुत पैसा खर्च होगा कि नहीं? तो ये अच्छे एजुकेशन देने के लिए हमें क्या होगा, ये नोन लाइबिलिटीज है। क्या है? नोन लाइबिलिटीज है। बच्चों को क्या करना है, बिजनेस करवाना है, उसके लिए पैसे धीरे धीरे जमा करके रखते जा रहे हैं, नोन लाइबिलिटीज है। क्या बात समझ में आ रही है? बच्चों की शादी विवाह करनी है, उसके लिए पैसे क्या होते हैं, बचा करके रखते चले जाते हैं, दैट इज आपका क्या है, नोन लाइबिलिटीज है। अननोन लाइबिलिटीज में क्या है आपका? नोन लाइबिलिटीज ये भी है कि भाई मकान आपका क्या है, आपका अर्बन एरिया में है, लेकिन शहर में बसना चाहता है, तो शहर में बनाने के लिए भाई पैसे चाहिए, तो उसके लिए पैसे बचा बचा के रखते जाते हैं, दैट इज क्या है, नोन लाइबिलिटीज है। क्या है? अननोन लाइबिलिटीज क्या है? मान लीजिए कि भाई किसी का आपका क्या हुआ, कोई बीमार पड़ गया, दो चार लाख रुपया खर्चे हो गए, ये दैट इज क्या है, अननोन लाइबिलिटी। इसके बारे में कोई किसी को पता क्या है, नहीं है। ओके आपका तो इसी प्रकार से तो नोन लाइबिलिटीज और दूसरा क्या होता है, अननोन लाइबिलिटी। अननोन लाइबिलिटीज में बहुत सारी चीजें हो सकती है बच्चे, है ना, बहुत सारी घटनाएं दुर्घटनाएं हो सकती है। ओके, तो दैट इज हमारा क्या हुआ, अननोन लाइबिलिटीज हुआ। ओके, इसी प्रकार से अब जरा सोचिए, ये तो हम लोग की अपनी लाइफ की बात होगी, बिजनेस लाइफ की बात करो तो बिजनेस लाइफ में भी हमारा दो तरह के दो, दो तरह के लाइबिलिटीज होते हैं, एक नोन और दूसरा unknown. Known liability sir business में क्या होता है, नोन लाइबिलिटी बिजनेस में क्या है, बिजनेस में नोन लाइबिलिटीज ये है कि हमें अपने बिजनेस का विस्तार करना है, अपने बिजनेस का विस्तार करना है। अब विस्तार करने के लिए क्या चाहिए, पैसे। और पैसा यदि हम बचा बचा के नहीं रखेंगे तो पूरा उद्देश्य होगा नहीं होगा। मुझे टैक्सेशन, मुझे टैक्स देना है, मुझे नोन लाइबिलिटीज है, मुझे मालूम है टैक्स देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा, दैट इज मेरा नोन लाइबिलिटीज है। क्या ये बात समझ में आ रही है? मुझे ये भी मालूम है कि मैंने बीस लाख रुपए का कर्ज लिया था, मुझे लौटाना है अगले दो सालों में, अगले तीन सालों में मुझे लौटाना है, दैट इज क्या है, नोन लाइबिलिटीज है। क्या समझ में आ रहा है? लेकिन अननोन लाइबिलिटीज क्या है सर? अननोन लाइबिलिटी, फैक्ट्री में आग लग जाएगा, गोडाउन्स में आग लग जाएगा, क्या पता था पहले? बोलो। आपका जिस एरिया में आपका गोडाउन है वहां पे बाढ़ आ जाएगा और आपके गोडाउन के सारे माल क्या होंगे, आपका पानी से आपका गोडाउन आपका पूरा पानी से भर जाएगा, सारे माल क्या होंगे, खराब हो जाएंगे। क्या पता था? नहीं था पता। दैट इज अननोन लाइबिलिटीज। क्या हुआ? मान लीजिए कि आपका जो है, जो आपका मान लीजिए फैक्ट्री है जम्मू कश्मीर एरिया में है और टेररिस्ट है ना, बम अटैक से क्या हुआ, आपका फैक्ट्री उड़ा दिया, क्या समझ में आ रहा है? अरे होता नहीं है क्या? उड़ा दिया तो क्या आपको पहले से पता था क्या? नहीं सर, कुछ भी पता नहीं था। क्या बात समझ में आ रही है? क्या आपको पहले से पता था कि आपका कोरोना आएगा और फिर यानी कि यहाँ पे बिजनेस हमारा दो चार महीना पांच महीना का एक साल बंद करना पड़ेगा या बिजनेस फेल ही कर जाएगा? क्या पहले से पता था क्या? That is unknown liabilities. क्या हुआ? अब हम लोग पहुंचते जा रहे हैं रिजर्व एंड प्रोविजन, आपका कंसेप्ट पहले समझिए इसको। तो इसका मतलब है कि हम लोग हमारे बिजनेस में भी आपका कितने प्रकार की लायबिलिटीज है? दो, एक नोन और दूसरा अननोन लायबिलिटीज। क्या बात समझ में आ रही है? तो जब अब समझिए बच्चे, जब कोई आपका बिजनेसमैन, जब कोई बिजनेसमैन, जब कोई बिजनेसमैन अपने इनकम का या प्रॉफिट का वह हिस्सा, जब अपने को, जब भी कोई बिजनेसमैन अपने इनकम का या प्रॉफिट का वह हिस्सा जो फ्यूचर में होने वाले इमरजेंसी से या आपका एक्सीडेंटल लॉसेस से या अननोन लायबिलिटी से निपटने के लिए अपने इनकम या प्रॉफिट का हिस्सा जो भविष्य के लिए बचा के रखता चला जाता है, उसी को हम लोग कहते हैं क्या? रिजर्व कहते हैं। क्या कहते हैं? रिजर्व कहते हैं। क्या बात समझ में आ रही है? ओके, तो बच्चे रिजर्व का नाम देते हैं, क्या कहते हैं? रिजर्व। सर अब प्रोविजन किसे कहते हैं? मैं समझा रहा हूं, अंतर समझना होगा। तो मतलब हम जब अपने इनकम का या प्रॉफिट का वह हिस्सा जो फ्यूचर में होने वाले आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, एक्सीडेंटल लॉसेस से निपटने के लिए, इमरजेंसी से निपटने के लिए जब पैसा बचा बचा के रखते जाते हैं, तो वो पैसा धीरे धीरे जो जमा हो जाता है उसी को हम लोग कहते हैं क्या? रिजर्व कहते हैं। क्या कहते हैं? और ये रिजर्व भी क्या हो रहा है? प्रॉफिट ही तो है। क्या है? मान लीजिए कि पचास लाख हर साल प्रॉफिट हो रहा है, तो हम चालीस लाख ही आपस में बांट रहे हैं पार्टनर लोगों के बीच में, बाकी दस लाख रुपया क्या हो रहा है? भविष्य के लिए हम लोग बचा के रहते हैं। तो अगले पांच सालों में कितना जमा हो जाएगा? पचास लाख। क्या समझ में आ रहा है? तो ये है क्या? प्रॉफिट ही तो है। अरे रिजर्व में पैसा क्या है? प्रॉफिट का हिस्सा है। क्या समझ में आ रहा है? और प्रॉफिट को हम लोग कहां जोड़ते हैं? बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में कैपिटल में जाके जोड़ते हैं ना, इसलिए हमारा रिजर्व भी कहां रहेगा? बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में ही रहेगा। क्यों? क्योंकि वो भी हमारा क्या है? प्रॉफिट है। मान लीजिए कि मैं पांच सालों में क्या हुआ, दस दस लाख रुपया मैंने जमा किया, लेकिन मैंने देखा कि कोई घटना दुर्घटना हमारे फैक्ट्री में क्या हुआ, नहीं हुआ। तो अल्टीमेटली मान लीजिए कि आपका कोई घटना दुर्घटना हुआ ही नहीं, तो उस पचास लाख को क्या करेंगे, आपस में हम लोग पार्टनर लोग मिलकर के बांट सकते हैं ना? हाँ सर बिल्कुल बांट सकते हैं। क्लियर हो रहा है? समझ में आ रहा है? तो बच्चे जब कोई इनकम का यानी इनकम का आपका प्रॉफिट का वह हिस्सा जो फ्यूचर में होने वाली आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, इमरजेंसी को पूरा, इमरजेंसी से निपटने के लिए, एक्सीडेंटल लॉसेस से निपटने के लिए जब पैसा बचा करके रखते जाते हैं, उसे हम लोग रिजर्व कहते हैं। लेकिन यदि वैसा रिजर्व जो नॉन लायबिलिटीज के लिए क्रिएट किया जाता हो, उसी रिजर्व का नाम स्पेशल हो जाता है प्रोविजन। क्या हो जाता है? प्रोविजन।
मतलब ये क्लियर हो गया कि अननोन, आपका अननोन लायबिलिटी से निपटने के लिए या एक्सीडेंटल लॉसेस से निपटने के लिए जो रिजर्व क्रिएट किया जाएगा वो रिजर्व रिजर्व ही कहलाएगा। लेकिन वही रिजर्व यदि नॉन लायबिलिटीज के निपटने के लिए किया जाएगा तो उसी का नाम बदल करके क्या हो जाता है, प्रोविजन हो जाता है। जैसे provision for bad and Doubtful Debts, क्या होता है, provision for bad and Doubtful. बच्चे हमने आपका 50 लाख रुपया मैंने उधार लगाया, सीरियस, हमने 50 लाख रुपया उधार लगाया, क्या बताओ ये जो 50 लाख रुपया लगाया क्या सारे पैसे वापस मिल जाएंगे? नहीं सर, मेरा आपका उम्मीद है, मेरा वर्षों का एक्सपीरियंस है, जब मैंने 50 लाख रुपया उधार लगाया है तो इसमें से मेरा 5 लाख रुपया क्या होगा, डूबेगा। मेरा 5 लाख रुपया क्या होगा, डूबेगा। ये बात पक्की है। तो सर ये मैंने नॉन लायबिलिटीज है, मेरा डूबेगा ही डूबेगा, डूबा नहीं है, डूबने वाला है, राइट, डूबेगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक रिजर्व क्रिएट करेंगे जिसका नाम क्या रखेंगे, provision for bad and Doubtful Debts. क्या रखेंगे? अभी डूबा नहीं है, डूबने की संभावना है, डूबने की, क्या बात समझ में आ रही है? भविष्य में मेरा डूबने वाला है, डूबेगा, अगर डूबा नहीं है, डूबने वाला है, तो उसके लिए हम लोग रिजर्व क्रिएट कर रहे हैं, उसी रिजर्व का नाम क्या रखेंगे, provision for bad and Doubtful Debts. क्या ये बात समझ में आ रही है? तो बच्चे ये provision for bad and Doubtful Debts होता है, provision for discount on debtors होता है, प्रोविजन फॉर आपका Depreciation होता है, प्रोविजन फॉर टैक्सेशन होता है। ये सारे नॉन लायबिलिटीज हैं। क्या है? सारे नॉन लायबिलिटीज हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो ये तो आपका नॉन लायबिलिटीज से निपटने के लिए जब रिजर्व क्रिएट किया जाता है तो वो हमारा स्पेशल नाम उसका क्या हो जाता है, प्रोविजन हो जाता है। लेकिन यदि अननोन के लिए वही रहता है तो वही उसी का नाम क्या रह जाता है, रिजर्व रह जाता है। क्या ये बात सबको समझ में आई? और बच्चे जब रिजर्व का पैसा हमारे बिजनेस में ही रहता है तो रिजर्व ही कहलाता है, लेकिन जब बिजनेस का पैसा हम कहीं बाहर इन्वेस्ट कर देंगे तो उसी का नाम बदल करके हो जाता है फंड हो जाता है। क्या हो जाता है? फंड। जब हमारा मान ले 50 लाख रुपए मेरे पास जमा हो गया पैसा, लेकिन वो पैसा हमारे बिजनेस के अंदर ही है तो उसे रिजर्व का ही नाम देते हैं। लेकिन यदि वही पैसा हम बाहर में क्या करेंगे, इन्वेस्ट कर दें, शेयर मार्केट में पैसा लगा दें, तो वो मेरा क्या हो जाएगा, फंड के नाम से जाना जाएगा। क्या नाम से? फंड के नाम से। तो रिजर्व, प्रोविजन, फंड क्या है, ये तीनों बात अंतर समझ में आया? कितने लोगों को बात समझ में आया? पक्का? बच्चे अब इससे आगे नहीं जाएंगे, नहीं तो आपका ओवरफ्लो करेगा, है ना? ओके।